नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हरियाणा हरियाणा में congress पार्टी का सूपड़ा साफ होता हुआ नजर आया। congress पार्टी जहां सत्ता में काबिज होने की बात कर रही थी, तो वहीं congress पार्टी जीत की कगार तक भी नहीं पहुंच पाई। मात्र सैंतीस सीटों पर congress पार्टी सिमट कर रह गई। दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले मात्र सात सीटों पर बढ़त सिर्फ congress पार्टी को मिली है। इसके अलावा अड़तालीस सीटों के साथ भारतीय जनता पार्टी सरकार बना चुकी है। अब आपको बता दें कि congress पार्टी में हार के मंथन को लेकर एक समीक्षा बैठक की गई और समीक्षा बैठक के दौरान राहुल गांधी द्वारा एक ऐसा फैसला लिया गया जिसके बाद सीधे तौर पर हरियाणा में congress के दिग्गज नेताओं की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आई। इस बीच भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और विपक्ष में कहीं ना कहीं नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभाते हैं, अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर राहुल गांधी के तीखे हमले होते हुए नजर आए। आपको बता दें कि हरियाणा की अप्रत्याशित हार को लेकर congress अब इसे लेकर मंथन करती हुई दिखाई दे रही है। कुछ नेताओं के खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है, इस बात की चर्चाएं तेज हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में बैठक की गई। इस मीटिंग में congress के शीर्ष नेता राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे मौजूद रहे। इस बैठक में भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी मौजूद थे। उनके सामने ही राहुल गांधी भी बैठे हुए थे और राहुल गांधी ने इस दौरान कहा कि कुछ लोगों ने पार्टी की जगह निजी हितों को ज्यादा प्राथमिकता दी। यही नहीं, हार के कारणों की पड़ताल के लिए congress ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के गठन का फैसला लिया है। माना जा रहा है कि राहुल गांधी की ये बात भूपेंद्र सिंह हुड्डा को संदेश देने के लिए थी। खास बात यह है कि इस बैठक में भूपेंद्र सिंह हुड्डा को तो हरियाणा से बुलाया गया था, लेकिन कुमारी सैलजा और रणदीप सिंह सुरजेवाला को नहीं बुलाया गया। इससे साफ था कि राहुल गांधी सीधे हुड्डा को ही संदेश देना चाहते थे। इसी के चलते उन्होंने कुमारी सैलजा और सुरजेवाला को बैठक में नहीं बुलाया था। राहुल गांधी ने कहा कि पार्टी जगह निजी हितों को ज्यादा प्राथमिकता दी गई। उदयभान भी इस दौरान थे। कई लोगों ने तो मंच तक शेयर नहीं किया, लेकिन भाजपा ने सीधे तौर पर ये पूरा का पूरा एक षड्यंत्र बताया। लेकिन अब राहुल गांधी आ, की जो नाराजगी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के प्रति देखने को मिली, इसके बाद कहा जा रहा है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर एक बड़ा एक्शन congress पार्टी के तहत लिया गया है। अब congress पार्टी बड़ी मंथन की तैयारियों में जुट चुकी है। देखना होगा कि आगामी अन्य राज्यों के विधानसभा चुनाव में congress पार्टी क्या हरियाणा की कगार पर पहुंचती है या हरियाणा से विपरीत नतीजे सामने आते हैं।